ये सामने देख लीजिए आप लोग, क्वेश्चन नंबर 28, 29, 30, 31, 32 सब एक जैसे हैं। इनको आप चाहे नोट कर लीजिए, चाहे कहिएगा तो फिर मैं इसका पिक आपको क्लिक करके भेज दूंगा। इन सब में कुछ है ही नहीं, आप देख लें सारे क्वेश्चन बिल्कुल सेम थे, मैंने कहा लगा दिया हूं, आप एक बार नोटिस कर लें, देख लीजिए सारे क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, कोई खास डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है बेटा, यानी कि 32 तक हो गया, 33 तक हो गया, 33 के आगे, ठीक है। चलिए आइए अब देखिए 34 नंबर, 34, 34 नंबर में क्या है, वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक 5 हेनरी, एल 5 हेनरी। फिर कह रहा है प्रतिरोध 20 ओम है, आर 20 ओम, ठीक। फिर कह रहा है 200 वोल्ट विद्युत वाहक बल की बैटरी से जोड़कर वी 200 वोल्ट, चाहो तो ई भी लिख दो। धारा स्थायी होने दिया जाएगा। कह रहा है कुंडली में संचित ऊर्जा यू बराबर हाफ एल आई स्क्वायर। आप देख लें कहीं आपको आई नहीं दिया हुआ, कोई बात नहीं, E upon R square U half, L की वैल्यू दी हुई है 5, हेनरी का मतलब वोल्ट सेकंड एम्पियर मल्टी। आप देखेंगे इस चीज को आपको यूनिट लगाकर कोई सवाल पढ़ाता ही नहीं है यूनिट लिखकर, क्योंकि यूनिट कौन जाए सेट करने, लेकिन यूनिट आपको लिखना जरूर चाहिए बेटा। 200 वोल्ट अपान आर 20 ओम, इसका कर दिए स्क्वायर, यू हाफ पाँच बीस पच्चीस सौ यानी बीस दहमा दो सौ, दस दहम सौ, वोल्ट प्रति ओम मतलब एम्पियर का square, multi volt second upon ampere, एक एम्पियर से एक एम्पियर कट जाएगा, ठीक है ना। यू बराबर आ, काट दीजिए पचास पचास एक सौ कितना हो जाएगा, पचास हम पच्चीस, दो सौ पचास, ठीक है ना, गुणे वोल्ट सेकंड क्या है बेटा, एम्पियर, एम्पियर इंटू सेकंड मतलब कुलाम होता है, एम्पियर इंटू सेकंड मतलब कुलाम, वोल्ट का मतलब होता है जूल पर कुलाम, कुलाम कुलाम कट जाएगा, बराबर 250 जूल आ जाएगा। चलिए यू बराबर आ गया। अब देख लीजिए बेटा, देख लीजिए, पता नहीं क्या उसी में। क्वेश्चन नंबर 35, 35 क्वेश्चन नंबर, 8 मिली हेनरी प्रेरकत्व वाली कुंडली में 2 एम्पियर की विद्युत धारा, चुंबकीय क्षेत्र में कितनी ऊर्जा संचित है? सेम क्वेश्चन, 8 मिली हेनरी में धारा कितनी है बेटा? 2 एम्पियर, 2 एम्पियर। अब यू बराबर हाफ एल आई स्क्वायर, ये आपके हवाले, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। देखिए क्वेश्चन नंबर 36 नंबर, प्राथमिक कुंडली में प्रवाहित धारा 3 एम्पियर की धारा को I is equal to 3 ampere की धारा को पॉइंट सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है कि शायद बोर्ड एग्जाम आपका टल रहा है। पॉइंट जीरो जीरो वन सेकंड में, वाह रे सरकार, पॉइंट जीरो जीरो वन सेकंड में क्या हो जा रहा है बेटा? शून्य कर दिया जा रहा है। I two is equal to zero यानी delta I is equal to minus तीन एम्पियर। अरे घटा दिया आई टू में से किसको बेटा? I one को, ठीक है ना। उसके बाद फिर क्या कह रहा है कि द्वितीय कुंडली में अगर ऐसा करो तो, प्राथमिक कुंडली में ऐसा करो तो, फर्स्ट कुंडली में, ठीक है ना, प्राथमिक कुंडली में अगर ऐसा करो, द्वितीय कुंडली में 1500 वोल्ट का विद्युत वाहक बल ई टू, पंद्रह सौ वोल्ट का विद्युत वाहक बल, ठीक है ना, प्रेरित हो जाता है। कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण गुणांक M is equal to what should be, E two is equal to minus M D I upon D T, ये चेंज जो होगा वो फर्स्ट कुंडली में होगा। ई टू पंद्रह सौ वोल्ट, ठीक है ना, आपको यम निकालना है और D I upon D T changing कितनी हुई है करंट में, 3 एम्पियर, ठीक है ना, कितने समय में हुई है, पॉइंट जीरो जीरो वन सेकंड में, ten to the power minus three second में, ठीक है ना। अब यहाँ देख लीजिए क्या चीज़ कहते हैं भैया, इधर मल्टी करा दोगे इसका तो आ जाएगा 1.5 अपान थ्री को नीचे ले आओ, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। वोल्ट सेकंड एम्पियर का मतलब होता है क्या, हेनरी, ये इतने का मतलब, ये बराबर एम की वैल्यू आ जाएगी, पॉइंट कितना आ जाएगा 5, ठीक है, पॉइंट फाइव हेनरी आ जाएगा। चलिए इसको अब आप कर लीजिए क्या बेटा, कॉपी। क्वेश्चन नंबर 37 क्या कह रहा है कि जब किसी प्राथमिक कुंडली में 300 मिली सेकंड में धारा 5 एम्पियर से 2 एम्पियर तक होता है, जब किसी प्राथमिक कुंडली में, क्वेश्चन नंबर 37, 3 एम्पियर से कितना एम्पियर हो जाता है बेटा, ये दे रखा है पांच, I am sorry, five ampere से कितना कर देते हैं, आ, कहाँ गया भाई, 2 एम्पियर तक परिवर्तित होते हैं और समय दे रखा है 300 मिली सेकंड में, ठीक, अच्छी बात है। फिर क्या चीज कह दे रहा है, तो द्वितीय कुंडली में कह रहा है कि 0.5 वोल्ट का, और कह रहा है दोनों कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण गुणांक एम निकालना है।
एम निकालना। ये सवाल आपके हवाले। 38 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि किसी ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली में धारा 0.8 एम्पियर से 0.2 एम्पियर तक 4 मिली सेकंड, 0.8 एम्पियर से 0.2 एम्पियर तक समय लगा कै सेकंड, 4 मिली सेकंड। ये सवाल भी लगता है आपके हवाले जाएगा। क्या कह रहा है, द्वितीय कुंडली में ओहो ई टू निकालना है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक 1.76 क्या दे रहा है बेटा, हेनरी दे रखा है। चलिए आइए निकाल दीजिए, ई टू बराबर माइनस एम, फिर करना क्या चीज़ है, डी आई अपान क्या डी टी। सवाल की वैल्यू फटाफट पुट करिए, फटाफट फटाफट पुट करिए। यहाँ देखिए माइनस एम की वैल्यू, एम की वैल्यू 1.76, हेनरी का मतलब होता है volt second upon ampere, multi D I current में चेंज पॉइंट टू में से पॉइंट एट घटा दीजिए, माइनस पॉइंट कितना आ जाएगा, पॉइंट माइनस सिक्स आ जाएगा एम्पियर पर। समय कितना लगा ऐसा करने में, चार मिली सेकंड, चार का चार मिली का मतलब दस घाते माइनस तीन मिल गई। उसके बाद सेकंड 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 का छौंका लग जाएगा, एम्पियर एम्पियर उड़ जाएगा। उसके बाद क्या चीज़ है, कुल मिला करके हम जानते हैं, सॉल्व कर देंगे आप, 200 कितना आ जाएगा बेटा, चौंसठ आ जाएगा वोल्ट। अब इस पे सब पे मत दिखवाइए, समय ना बर्बाद करवाइए, बहुत सवाल हम बता चुके हैं इस पर। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 39 देख लीजिए, फटाफट हम लोग ओवर करने की कगार पर हैं। पुरानी बुक में इकतीस से बत्तीस, सॉरी इकतालीस से बयालीस क्वेश्चन है। थर्टी नाइन नंबर, दो कुंडलियों का एक युग्म अन्योन्य प्रेरकत्व 1.5 हेनरी है, अन्योन्य प्रेरकत्व 1.5 हेनरी है, वेरी गुड। उसके बाद फिर क्या कह रहा है, प्राथमिक कुंडली में पहनने वाली धारा 20 एम्पियर की धारा को 0.05 सेकंड में शून्य कर दिया जाता है। टाइमिंग लगा 0.05 सेकंड में बेटा 20 एम्पियर की धारा को शून्य कर दिया जा रहा है, मतलब जीरो कर दे रहा है। क्या चीज कह रहा है, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या कितनी हो बेटा, 300। तो द्वितीय कुंडली में क्या कह रहा है, कितना फ्लक्स परिवर्तन होगा, कितना क्या फ्लक्स परिवर्तन होगा बेटा, फ्लक्स क्या परिवर्तन। आ, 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 एक काम करते हैं, द्वितीय कुंडली में फ्लक्स परिवर्तन पूछ रखा है, तो एक काम करते हैं, हम जानते क्या चीज़ है फ्लक्स परिवर्तन, ई बराबर, ई बराबर हम लोग क्या जानते हैं, ई बराबर एन डी फाई अपान क्या बेटा होता है D T, D phi upon क्या होता है डी टी। तो केवल फ्लक्स परिवर्तन निकालना, तो एन की कोई आवश्यकता नहीं है, खैर कोई बात नहीं, निकाल देंगे हम लोग ये भी। अब यहाँ देखिए उसके बाद फिर क्या चीज़ कहते हैं, ई की वैल्यू, ई बराबर हम लोग क्या जानते हैं, ई बराबर होता है एम डी आई अपान क्या बेटा D T, D I upon D T जानते हैं, और ये डी फाई अपान क्या होता है बेटा डी टी। फ्लक्स परिवर्तन पूछा, फ्लक्स परिवर्तन की दर तो पूछा नहीं है। आइए भड़ाक से देखिए इसको, अब क्या चीज कहते हैं इसके बारे में। देखिए अगर, अगर चाहो तो डी टी डी टी क्या कर दो, खल्लास कर दो। उसके बाद क्या, यहाँ माइनस भी लगा था, माइनस दो, माइनस माइनस उड़ा दो। फिर देख लीजिए क्या चीज कर दीजिए, D phi is equal to M की वैल्यू कितना दे रखा है, वन पॉइंट कितना बेटा फाइव, क्या चीज हेनरी का मतलब वोल्ट सेकंड क्या बेटा एम्पियर। उसके बाद फिर क्या चीज कहते हैं D I, D I current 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 कहाँ है ये देख लीजिए, करंट में 20 एम्पियर से 0 एम्पियर, यानी जो अंतर हो रहा है, जो परिवर्तन हो रहा है वो कितने का, 20 एम्पियर का हो रहा है, ठीक है ना। एम्पियर से एम्पियर काट दीजिए, ठीक है ना। उसके बाद फिर क्या चीज बचता है वो देखिए आप यहां पर, देखिए 39 नंबर क्वेश्चन को फिर से देखिए, कह रहा अन्योन्य प्रेरण m is equal to बेटा 1 पॉइंट कितना हेनरी है, 5 हेनरी है। फिर कह रहा है कि प्राथमिक कुंडली में बहने वाली धारा 20 एम्पियर से घटा करके 0 एम्पियर कर दी जाती है और ऐसा करने में समय केवल 0.05 कितना लग रहा है, सेकंड लग रहा है, ठीक है ना। कह रहा है कि विद्युत वाहक बल का मान बताएं द्वितीय कुंडली में, E two is equal to minus M D I upon क्या होता है D T, E two is equal to minus M की मतलब 1.5 वोल्ट सेकंड एम्पियर, ये हेनरी का मतलब है। डी आई धारा में चेंज कितने को हो रहा है, 20 एम्पियर का, चूंकि I two minus I one करते हैं बेटा, ये I one है और ये क्या है बेटा आई टू है। अंतिम में से प्रारंभिक घटाएंगे, जीरो में से बीस घटाएंगे माइनस बीस आ जाएगा। और समय ऐसा करने में पॉइंट जीरो कितना सेकंड, फाइव सेकंड लगता है, सेकंड सेकंड कट जाएगा, एम्पियर एम्पियर कट जाएगा। दशमलव हटाने के बाद हम लोग अभी जीरो लगाएंगे, जरा सा एक मिनट बाद लगाएंगे। तो E two is equal to बेटा E two E two E two, आप देख लीजिए ई टू के बाद आप क्या करते हैं, दशमलव हटा दीजिए, एक जीरो हट जाएगा, पंद्रह दूनी कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और बटे कितना है पॉइंट जीरो फाइव है, और ये बचा कितना बेटा वोल्ट, दशमलव हटाओ, दो टू जीरो बढ़ाओ, पाँच छः तीस, यानी कैसा वोल्ट आ जाएगा, छः सौ आ जाएगा क्या बेटा वोल्ट। उसके बाद फिर क्या पूछ रहा है कि इसमें कितना फ्लक्स क्या होगा बेटा परिवर्तन, ठीक है ना, दूसरे वाले में तो ई टू बराबर माइनस क्या होता है बेटा, ई टू बराबर होता ही क्या चीज़ है, माइनस एन डी फाई अपान क्या है बेटा डी टी, ठीक है। तो फ्लक्स परिवर्तन निकालना ये भी देख लीजिए, ये देखिए बेटा E two is equal to minus N D phi upon D T, दूसरे के ही फ्लक्स में परिवर्तन है, एन फेरे हैं दूसरे में, एन का मतलब कितने सौ फेरे हैं, सवाल शायद आपसे कह रहा है तीन सौ फेरे हैं, एन इज इक्वल टू तीन सौ फेरे, तो रख दिया। ई टू है ही है, ई टू की वैल्यू छः सौ वोल्ट और माइनस एन, एन बराबर कितना है तीन सौ, इसको इसके नीचे ले आए ये देखो, और ये डी टी को इधर भेज दिया, डी टी को इधर भेजा कितना पॉइंट जीरो फाइव सेकंड, इधर सिर्फ कितना बचा डी फाइव माइनस को मैंने लीव कर दिया, दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, तीन दुनाई छः, दो गुणे पॉइंट जीरो फाइव सेकंड बराबर क्या, आई एम सॉरी ये second volt second, volt second बचा है, डी फाइव वोल्ट सेकंड बचा है। आप सेट कर सकते हैं मात्रक, ये आएगा पॉइंट वन वोल्ट सेकंड का मतलब होता है वेबर। आप मात्रक सेट कर सकते हैं, नहीं सेट कर पाएंगे तो हम सेट कर देंगे। ये देख लीजिए बोर्ड पर आपका ये वाला सेट है मात्रक। फाई का मतलब होता है बी इंटू ए, बी का मतलब क्या होता है न्यूटन पर एम्पियर मीटर, ए का मतलब मीटर स्क्वायर, एक मीटर से एक मीटर कट जाएगा, न्यूटन मीटर बराबर जूल पर एम्पियर, एम्पियर का मतलब कूलाम पर सेकंड, सेकंड ऊपर चला जाएगा, जूल पर कूलाम मतलब वोल्ट हो जाएगा, वेबर बराबर वोल्ट सेकंड आ गया। वो मैंने वही चीज यहां पर लिखी थी। ये आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया। आप देखिए अगले क्वेश्चंस। चलिए हम लोग आखिरी दौर पर हैं इस चैप्टर की, इसके बाद कोई न्यूमेरिकल नहीं है। हम लोग लगाएंगे सवाल नंबर चालीस। क्या चीज है, कह रहा वन point five into ten to the power minus two metre लंबी एक धातु की छड़ अपने एक सिरे के परितः, मान लीजिए ऐसे छड़ है, इसको इधर घुमा रहे हैं, अपने एक छिड़े एक सिरे के परितः 60 रेडियन पर सेकंड। रेडियन पर सेकंड का मतलब क्या निकल कर आया? रेडियन पर सेकंड का मतलब हो गया ये ओमेगा कोणीय वेग है, एंगुलर वेलोसिटी है, पॉइंट वन टेस्ला की, तो B is equal to point one tesla के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, ठीक है, घूम रहा है। कह रहा है कि छड़ के सिरों के बीच विद्युत वाहक बल, इसके सिरों के बीच विद्युत वाहक बल, ये एक डेरिवेशन भी कह सकते हैं आप, सवाल भी कह सकते हैं, मैंने डेरिवेशन कराया, हाफ बी ओमेगा एल का क्या बेटा square, E is equal to half का हाफ, बी का रख दीजिए कितना, बी का मतलब पॉइंट वन, टेस्ला का मतलब न्यूटन पर एम्पियर मीटर, ओमेगा कितना है साठ रेडियन, कोई मात्रक नहीं है, सेकंड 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 सेकंड, और एल स्क्वायर का मतलब एक दशमलव पाँच गुणे एक दशमलव पाँच गुणे दस घाते माइनस चार मीटर का स्क्वायर, एक मीटर से एक मीटर क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ई इज इक्वल टू, अब यहाँ देख लीजिए कई बातें हैं इसमें, दो से काट दीजिए इसको तीस हो जाएगा, ठीक है ना, तीस से एक जीरो से दशमलव हटा दीजिए। उसके बाद क्या कर दीजिए, अब यहाँ देख लीजिए, न्यूटन मीटर मतलब क्या होता है, जूल, ठीक है, न्यूटन मीटर का मतलब जूल होता है, न्यूटन न्यूटन मीटर का मतलब जूल, एम्पियर सेकंड का मतलब कुलाम होता है। आंसर तो मतलब वोल्ट में ही आएगा, सवाल के फार्मूले में कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देख लीजिए क्या बचा, पंद्रह पंद्रह एम कितना होता है, पंद्रह पंद्रह एम दो सौ होता है, कितना बेटा पच्चीस, दो अंक बाद दस की घाते माइनस कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, दस की घाते माइनस छः हो जाएगा, एक दो दो अंक दशमलव चार था ही, और यहाँ मल्टी कितना बचेगा तीन, ई इज इक्वल टू, और ये हो जाएगा कितना छः सौ कितना पचहत्तर, और गुणे दस की घाते माइनस कितना बेटा छः, छः सौ पचहत्तर और गुणे दस की घाते माइनस क्या बेटा छः, ये हो गया। आंसर दे रहा पॉइंट जीरो सिक्स सेवन कितना फाइव, कहीं पर कुछ इधर उधर दाएं बाएं तो नहीं हुआ है, ठीक है ना, क्योंकि ये हो गया दो से इसको साठ को तीस कर दिया, तीस के एक जीरो से दशमलव उड़ा दिया, उसके बाद ओमेगा रख दिया साठ रेडियन पर क्या सेकंड एल स्क्वायर एक दशमलव पाँच गुणे दस घाते माइनस दो, ये उधर लेकर गए पंद्रह पंद्रह एम दो सौ कितना हो गया पच्चीस हो गया, ठीक है, दो सौ पच्चीस और तिया कितना हो गया छः सौ पचहत्तर, दो पाँच तिहाई पंद्रह क्या पचहम ये आ तो गया correct, ten to the power minus six joule per coulomb volt, और ये माइनस सिक्स आ रहा है तो फिर इसके लिए क्या किया जाए, कोई दिक्कत नहीं बेटा क्वेश्चंस में। क्यों दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ वन पॉइंट फाइव है तो डेफिनेटली ये 225 और मल्टी थ्री और ये ten to the power minus six चूंकि एक अंक इधर लेकर गए, ठीक है ना, तो E is equal to यही रहेगा। चाहे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा six point seven five into ten to the power minus क्या कर सकते हैं, फोर वोल्ट कर सकते हैं। और जो किताब का आंसर है वो तभी मैच करेगा जब ये दशमलव ना हो, जब ये क्या ना हो बेटा, दशमलव ना हो, साला माइक में ना दिक्कत हो जाए, जब ये दशमलव ना हो। और अगर ये दशमलव नहीं हुआ तब यहाँ से देख लीजिए, तभी वो आंसर बन पाएगा बुक वाला, हाफ पॉइंट वन न्यूटन पर एम्पियर मीटर मल्टी पंद्रह गुणे पंद्रह गुणे दस की घाते माइनस चार मीटर स्क्वायर, एक मीटर से एक मीटर, मात्रक वही सारा सेट होगा। ये देख लीजिए, और ये हो गया, और यहाँ पर साठ भी है रेडियन पर सेकंड, रेडियन पर क्या है सेकंड, ठीक है ना। तो ये दो से काट देंगे इसको, तीस आ जाएगा, और तीस का ये जीरो एक दशमलव खा जाएगा, पंद्रह पंद्रह एम दो सौ कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, और मल्टी तीन हो जाएगा, गुणे दस घाते माइनस कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। फिर उसके बाद ये एक मीटर से तो एक मीटर कटी गया, न्यूटन मीटर मतलब जूल हो गया, एम्पियर इंटू सेकंड का मतलब कूलाम हो गया, और ये बराबर आ जाएगा कितना, छः सौ पचहत्तर गुणे दस घाते माइनस चार वोल्ट, तभी आएगा point zero six seven five volt, तभी ये आ पाएगा। और अगर वहाँ वन पॉइंट फाइव है, अगर यहाँ वन पॉइंट फाइव दिया है सवाल में तो आंसर यही वाला सही है, और अगर वहाँ पंद्रह सिर्फ है तो आंसर ये वाला सही है, ठीक है ना। चलिए कहाँ गया मिटाने वाला, चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन इसमें क्या चीज़ कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे देखिए आखिरी इकतालीस नंबर प्रश्न, क्या चीज़ है इकतालीस नंबर क्वेश्चन। एल बराबर दो मीटर लंबाई धातु की एक छड़ पाँच रेडियन पर क्या सेकंड के कोणीय किससे, वेग से, ठीक है ना। ये कह रहा है कि ऊर्ध्वाधर तल में ऐसे ऐसे घुमाई जा रही, ऐसे ऐसे नहीं, ये क्षैतिज तल में घुमाना है, ऐसे ऐसे घुमाई जा रही है ऊर्ध्वाधर तल में, ठीक है। कह रहा पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक, जब ऐसे घूमेगा ऐसे तो क्षैतिज घटक को काटेगा, चाहे ऐसे ऐसे जाने वाली, जैसे क्या हुआ, बहुत सारी लाइनें अगर ऐसे जा रही हैं, ऐसे जा रही हैं, ऐसे जा रही हैं, तो कोई चीज़ ऐसे घूमेगी तो उन्हें काटेगी, ठीक है ना, और थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री पर काटेगी, ठीक है ना। और चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक आपको दे रखा है कितना, ये दे रखा point two gauss, point two क्या बेटा गॉस, क्षैतिज घटक, यानी point two into ten to the power minus four newton पर एम्पियर क्या मीटर, ठीक है ना। विद्युत वाहक बल की गणना करनी है, कह रहा है विद्युत वाहक बल की गणना करो, E is equal to half, ठीक है ना, बी ओमेगा एल का क्या बेटा स्क्वायर, हाफ बी बराबर कितना point two ten to the power minus four newton पर एम्पियर मीटर, ठीक है ना, ओमेगा पाँच और एल स्क्वायर दो गुणे दो मीटर का स्क्वायर, एक मीटर से एक मीटर कट जाएगा, न्यूटन मीटर बराबर जूल हो जाएगा, एम्पियर, और दो रेडियन पर, पाँच रेडियन पर सेकंड है, पाँच रेडियन पर सेकंड है, तो एम्पियर सेकंड मतलब कूलाम हो जाएगा।
काट दीजिए, पॉइंट वन आ जाएगा, और दो दूना कितना हो जाएगा चार, और चार पंचे कितना हो जाएगा बीस, और बीस से जीरो सट जाएगा, पाँच दूना कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, वन हो जाएगा, और, और कहीं कुछ बचा टू ऊ, पता नहीं कहाँ, दो दूना चार पंचे बीस, ये बिल्कुल सही है, ये दो आएगा, और multi ten to the power minus कितना दे रखा है बेटा, फोर दे रखा है, माइनस फोर न्यूटन मीटर बराबर जूल पर कूलाम, ये हो जाएगा पॉइंट टू, ठीक है ना, एक अंक इधर ले आए, मतलब point two into ten to the power minus three joule per coulomb का मतलब वोल्ट, तो पॉइंट टू मिली वोल्ट। ये चैप्टर हो गया कंप्लीट बेटा। अब देख लें, हमने आपसे कहा था कि पूरे क्वेश्चन कराऊंगा, मैंने सारे क्वेश्चंस आपको करा दिए, ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया, सारे क्वेश्चन आपको बता भी दिए, ठीक है ना, लाइन से। अब हम लोग, अब मैं शुरुआत करूंगा एक नया चैप्टर। आ, कुछ बच्चों की फरमाइश है लाइट पढ़ा दीजिए सर, कुछ चैप्टर्स में दिक्कत है, मुझे कॉल आए थे, देखता हूँ, सोचता हूँ, विचारता हूँ, उसके बाद आपका नया चैप्टर स्टार्ट करता हूँ। So now let's take विदा फ्रॉम दिस चैप्टर, ठीक है, इस चैप्टर से विदा लेते हैं, गुड बाय।